Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। जेई का अभी दो दिन में चार शिफ्ट का पेपर हो चुका है। इस वीडियो में हम यह चर्चा करेंगे कि इन चारों शिफ्ट में पेपर का डिफिकल्टी लेवल कैसा रहा, क्या पेपर NCERT बेस्ड था या फिर आउट ऑफ NCERT था, सिलेबस के बाहर से भी क्वेश्चन पूछे गए थे क्या। साथ ही साथ यह भी चर्चा करेंगे कि neet twenty twenty का पेपर कैसा रह सकता है, एनटीए किस प्रकार के पेपर दे रहा है, क्या neet twenty twenty का पेपर भी इसी तरीके का रह सकता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, फर्स्ट सितंबर का पेपर था वो मॉडरेट था। सेकेंड सितंबर के पेपर की बात करें तो फर्स्ट शिफ्ट में पेपर मॉडरेट रहा था, फिजिक्स थोड़ा टफ था, मैथमेटिक्स मॉडरेट था और केमिस्ट्री इजी था। तो फर्स्ट शिफ्ट का कुल मिलाकर पेपर मॉडरेट था। सेकंड शिफ्ट की बात करें तो केमिस्ट्री का पेपर इजी था, फिजिक्स और मैथ का मॉडरेट था, यानी मैथ थोड़ा लेंथी था यहाँ पर सेकंड शिफ्ट में। कुल मिलाकर पेपर मॉडरेट था और जनवरी सेशन से ये पेपर इजी था इस बार। अब जो जेईई मेन की अभी तक एग्जाम हुई है उसमें यह देखने में आया है कि पिछली बार की तरह एनटीए ने इस बार भी पेपर सिलेबस के अंदर से ही दिया है। पेपर NCERT बेस्ड था और कुछ क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से पूछे गए थे। तो एनटीए जिस प्रकार से जेईई के पेपर ले रहा है उसमें यह क्लियर हो चुका है कि neet twenty twenty का question paper भी NCERT बेस्ड होगा। क्वेश्चन पेपर का difficulty level easy to moderate रह सकता है। और एक मेन पॉइंट जो आपके लिए है वो ये है कि आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर की प्रैक्टिस अच्छी तरीके से कर लेनी है, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से पूछे जाते हैं। तो वीडियो के अंत में आपका ज़्यादा समय न लेते हुए यही कहना चाहूँगा कि पेपर NCERT बेस्ड होगा, इसका difficulty level easy to moderate रहने की संभावना है। कुछ क्वेश्चन पेपर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से पूछे जाएंगे। इसके बारे में और कोई अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।